नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि M.T.A.R. Technologies Limited के IPO का ग्रे मार्केट में आज यानि की 4 मार्च 2021 के दिन क्या प्रीमियम चल रहा है तो इस वीडियो को अनते तक जरूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब जरूर करें वैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे और आप हमारे टेलिग्राम चैनल को भी सबस्क्राइब कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा देखें MTAR Technologies Limited का जो IPO है वो 3 मार्च यानि कल से ओपन हो चुका है अप्लाई करने के लिए और 5 मार्च के दिन इसकी लास्ट डेट होने वाली है यानि कि कल शाम को 5 बजे के पहले ही आप इस IPO में अप्लाई कर सकते हैं वही प्राइस बेंड की बात करें तो करीब 524 से लेकर 575 का इसका प्राइस बेंड है यानि कि 575 रुपे का आपको एक शेयर मिलने वाला है वही बात करें लॉट साइज की तो यहाँ पर एक लॉट में 26 शेयर आएंगे यानि कि आप मिनिमम 26 शेयर के लिए अप्लाई कर सक रखते हैं वहीं बात करें रिटेल केटेगरी के कोटे की तो यहाँ पर रिटेल केटेगरी के लिए करीब 35% शेयर रिजर्व रखे गए हैं अब देखिए ग्रे मार्केट का जो इसका प्रीमियम है लगातार पहले दिन से ही बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और आज भी आई पियो है या कोई भी शेयर है उसका जो प्रीमियम रहेगा या किसी शेयर का प्राइज रहेगा वो हमेशा फ्लक्चूइट करता रहता है यानि कि डेली कुछ न कुछ उसमें बदला होता है या तो अप साइट पर जाएगा या फिर लोवर साइट पर जाएगा इससे आपको घबराना नहीं है क्योंकि देखिए 400 रुपे का प्रीमियम भी बहुत जादा प्रीमियम है और ये भी जो इसका इसू प्राइज है जो इसका इसू प्राइज है 575 रुपे का उसके मुकाबले करीब करीब मुझे लगता है कि 70% के आसपास है और देखिए एक कंपन पर लिस्ट होता हुए नज़रा रहा था यानि कि इसमें थोड़ी सी कमी आई है ये कमी और बड़ोतरी ये दोनों आते रहेंगे इससे हमें केवल इतना ही अंदाजा लगाना है कि ये जो IPO है ये हमें 400 रुपए के आसपास का प्रीमियम दे रहा है यानि कि काफी बहतरीन ये IPO में पैसा जरूर लगाना चाहिए देकि सौट टर्म के लिए आप लगाएं या ना लगाएं वो बात आपके उपर डिपेंड करती है कि आपको लगाना है या नहीं लेकिन लॉंग टर्म के लिए आपको इसमें कुछ पैसा जरूर लगाना चाहिए अगर आप इसमें पैस लगाते हैं आपको एलॉट्मेंट मिलता है तो निस्तित रूप से कुछ शेयर बेच कर आप मुनाफ़ा कमाल है लेकिन कुछ शेयर को आप जरूर लॉंग टम के लिए रखें क्योंकि लॉंग टम के लिए इस शेयर बहुत ही बढ़िया शेयर है और आपको पता ही होगा कि य जिन में अभी ग्रोथ होना बहुती जादा बाकी है तो इस कंपनी में भी ग्रोथ की पूरी-पूरी संभावना है और आपको बहतर मुनाफ़ा इस कंपनी के थूरू आपको देखने को मिल सकता है तो देखिए ग्रे मार्गेट का प्रीमियम घटा वड़ता रहता है 10-20 र कितने तक ये लिस्ट हो सकता है तो उसका अंदाजा हमें लग गया है कि करीब 575 रुपे का जो शेयर है वो करीब करीब आपको यहां पर अच्छा का सा प्रीमियम दे कर करीब 1000-1200 रुपे तक के करीब लिस्ट होता हुआ नजर आ सकता है यानि कि पहले दिनी आपको करीब करीब डबल पैसा हो सकता है आपका यानि कि आप 14-15,000 जो भी रुपे लगाएंगे वो पैसे आपके 30,000 तक हो सकते हैं लेकिन आप यकीन मानी है कि अगर आप इस शेयर को रखेंगे एक साल दो साल के लिए तो निश्चित रूप से आपको इस शेयर में भारी भर कम मुना काम है और बहुत ही अच्छी अच्छी कंपनियों के लिए एक कंपनी काम करती है तो देखे आपको यहाँ पर अपना जो मूड बनाना है कि किस तरीके से आपको एपलाई करना चाहिए चाहिए आप लिस्टिंग इन के लिए करें या लॉंग टर्म के लिए करें लेकिन जादा आपको गेन मिलने की संभावना उस दिन रहेंगी तो देखे मेरी राय की बात करें तो लॉंग टर्म या शॉर्ट टर्म दोनों के लिए ही आपको एपलाई करना चाहिए आज दूसरा दिन है और आपको जरूर इस आईपियों में एपलाई करना चाहिए वैसे सामक में आपको इसका सब्सक्रिप्शन डेटा भी लेकर आऊंगा कि कितना परसेंट ये आईपियों सब्सक्राइब हो चुका है लेकिन कुछ देखने की जरूरत नहीं है कंपनी के बारे में मैं बता चुका हूँ कंपनी के बारे में आपको देखना था वही काफी है इस इसे बना रहा हूँ अपना पॉइंट ओ व्यू रख रहा हूँ अब अप्लाइ करना है नहीं करना है वह आपकी मज़ी है और यहां पर अगर आप लॉस करते हैं तो आप खुद ही उसके जिम्मवार होंगे क्योंकि मैं यहां केबल एजुकेशनल परपस के लिए बना रहा तो आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर करें बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटि आज की वीडियों फिलाल इतना ही धन्यवाद